बिहार विधान भवन, विधान सभा भवन के शताबदी वर्ष, समापन समरों में पधारे विश्व के सबसे बरे लोगतांत्रिक देश के प्रधान मंत्री आदरने श्री नरेंदर मोदी जी बिहार के राजधानी पटना पोच चुके हैं आपको बताए किस वक्त वो बिहार विधान सभा परसर में मौजूद है जहां पहले उनका स्वागत किया गया फिर उसके बाद प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने बिहार विधान सभा परसर में शताबदी स्तंब का और असी कड़ी में बिहार के वर्तमार नेता प्रतिपाक शिजस्वी आदव मंच पर मौजूद है और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के आगमन को लेकर क्या कुछ कह रहे हैं तिजस्वी आदव छोड़ जाते उनके पूरे अब भाशन के साब बिहार विधान भवन विधान सबा भवन के शताबदी वर्ष समापन सामरों में पधारे विश्व के सबसे बरे लोकतांत्रिक देश के प्रधान मंत्री आदरने श्री नरेंदर मोदी जी विश्व के विश्व को प्रतम बार लोकतांत्रिक विवस्था से परिचे कराने व बिरहान सभा के अध्यक्ष मानी श्री विजेकुमार सिन하지 बिरहान परिशत के सभापती महोदे उपमुक मंत्री जी और मंच्पे विराजमान मंत्रीगण इम सभा में उपस्तित सभी वर्तमान और पूर्व मानी सदसों का हर्दिक अभिवनन दन और स्वागत करता हूँ बिहार्ड लोकतंत्र की जन्नी है अता यहां से एक संदेश पूरे देश में जाना चाहिए हम अलग-अलग दलों से इस विधान मंडल में हैं लेकिन हमारी विचारिक प्रतिस्वद्दा और रास्नितिक सतुता में नहीं बदलनी चाहिए समाज के हर वर्ग की अबादी के अनुसार भागेदारी और हिसेदारी से ही लोकतंत्र सम्रिद और समावेशी होगा मान्य प्रधार मंत्री जी जैसा मैंने पहले कहा कि हमारे राज के वैशाली से ही लोकतंत्र बाकी जगोस पर प्रसारित हुआ अतह मैं आपसे आगरह करता हूँ कि School of Democracy, Legislative Studies जैसी एक संस्था बिहार में स्थापित हो जिसके माध्यम से विधाई और लोगतंत्र के विभिन पहलूँ पर शोद एम अध्यन की अफसर और प्रस्टिक्शन दिया जा सके विभिन पहलूँ पर शोद और अध्यन के अफसर और प्रस्टिक्शन दिया जा सके पूरे देश के जर्पतनिधियों, युवाओं और संबंदित करमचारियों को इससे इलाब मिलेगा आशा है आप आशा है आप हमारी मांग को पून करेंगे हमें विश्वाश है और गंबीता पूर्ण वक संत्रिय है आदरने प्रधान वंत्री जी आपने डिजर्विंग और विशेशग्य वेक्तियों को पद्मश्री पद्मभूशन इत्यादी सर्वोच नागरिक पुरस्कार देने की एक स्वस्त एवब सकरात्मक परंपरा स्थापित की है इसी प्रांगन में हम जन्नायक करपूरी ठाकुर जी के आम कद्म प्रतिमा के बगल में बैठे हैं हमारी मांग है कि जन्नायक करपूरी ठाकुर जी को भारत रतन देकर इस सताब्दी वर्ष समाराओं एवं देश के प्रदान मंत्री जी के बिहार बिधान जवा प्रांगन में प्रत्थम आगमन को और अधिक यादगार बनाने की क्रिपा करें यह उपस्तित हर एक मानी सदिसों की यह आर्दिक इच्छा है कि जन्नायक करपूरी ठाकुर जी को एक अवश्य भारत रतन मिलना चाहिए लोकतंत्र में समाक्ष कई चुनौतियां हैं लेकिन हम सामुहिक प्रयास और संकल्प से जन्नतंत्र को धन्नतंत्र और छल्नतंत्र से बचा सकते हैं हमारे पुर्खे ने लोकतंत्र की हमारे लोकतंत्र की समझे दिस ग्रासत स्वापी आवश्वता है कि हम इसे मिलकर विश्व के सबसे परे लोकतंत्र के जड़ों को और मजबूत मना और विधान सवा की सताब्दी वर्ष के यही चुनौतियां हैं और अफसर भी है होना आप सभी को तहे दिल से मैं धन्यवाद और प्रनाम करता हूँ जै बिहार जै हिन